पहां बहुत ही तेज और ठंडा पानी है नहाने को मन कर लाए इधर हमारे सेगेंड डेस्टिनेशन पर जो है दूर्गापूर पैरेज फैनली हम लोग चले आए फांग लार की दाननात मंदीर जोस्ट अ है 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 लो दोस्तों फिर से और एक में सुबे की सुर्वात हुई बादल भरे मौसम के साथ गुट मॉर्निंग दोस्तों नमस्ते आदर सशे कलों कम बैक तो अनादर वीडियों माइल्स ब्रेकर में दोस्तों आज हम जाएंगे रांगिया पैरेज और पांगलर के दनना टेमपल पर जो भगवान शीव जी का है उदर हम लोग जाएंगे तो बीच में समय होगा हम लोग दूरगापूर पैरेज होके भी आएंगे तो दोस्तों पूरा डीटेल्स आपको लाइक ज्यादा होगा तो हमको भी इंकरेज होगा और भी ज्यादा वीडियो इस तरह का वीडियो लाने के लिए तो लाइक भी कर दीजिए और वीडियो में भी बने रही है अभी दोस्तों बारिस का मौसम है उपर देखिए बादल का पूरा जमावट है उपर बारिस वाट्रीब भीगा हुआ हो जाएगा दोस्तों आज पहली बार मेरे वज़े से देवदा को लेठ हो गया हम लोगों को निकलना था इधर से सुबे के पाच बज़े के करिब तो अभी सुबे के छे बजने की कगार पे हैं अभी हम लोग चले आए डारन कुनी टोल प्लाजा अभी इधर हम लोग नहीं रुकेंगे क्योंकि मौसम कभी भी खराब हो सकता है तो इस वज़े से जितना दूर हो सके हम लोग जाने की कोशिश करेंगे इधर से लगबख शायद हम लोग सकती कर जाके ब्रेकफस्ट कर सकते हैं या उसके आगे भी शायद उपर का बादल का जमावट देखिए लगता है उधर बारिश हो रहा है तो इस वज़े से हम लोग इधर से जल्दी से जल्दी निकल जाने की कोशिश कर रहे हैं तो देखते हैं किता जाके हम लोग ब्रेकफस्ट करते हैं तो वीडियो में बने रही है अब नेशनल फ्याइक कर बाइक के पीछे हैं अब नेशनल फ्याइक काखने बाइक के पीछोने लागाते नहीं अब दोस्तो हम लोग सक्ति गर चे ले आए इधर लुख के ब्रेकफस्ट करेंगे बहुत जोड की भूग लेगी जिए इधर रूखेंगे शायद देवता है तो इधर हम लोग ब्रेकफस्ट करेंगे बोलने पर भी कोई फरक नहीं परता इन लोगों को अभी दोस्तों हम लोग इस होटेल से ब्रेकफस्ट के बहुत जोड़ की भूग लगी थी खाके भी अच्छा लग गर्म गरम बना के दिये औ और हम जा रहे है रामभीः बरफ सिधर नमुद्ट के जा रहे हैं अ मुद्ध होके जारह कि अब हम लोग बुद्ध होके जा रहे हैं तो देख़े हैं मौसम का हालत कैसा है लगातार आदे घंटे से ऐसा ही मौसम है हम लोग क्या करो भीग ठुके हे लगभक मेरा पैंड तो पूरा बीग गया है इस मौसम में राई करके अच्छा गगा है और भीग के बहुत हीración पूरा है फिर भी हम लोग कंप्लीट करेंगे यह राइट तो दोस्तों फाइनली हम लोग चले आए रांधिया बेरेच पर देखिए मौसम कितना सुहाना लग रहा है बहुत ही अच्छा लग रहा है उपर बादल देखिए एकदम हमारे सर के उपर बीराजमान है और दोस्तों टाय तरफ देखिए पादल की उस पार पूरा धूप खिला हुआ है देखिए कितना अच्छा लग रहा है इधर च्वाव है उधर धोफ है लेकिन हमारे डिक्गत बी कम नहीं है तो यह दोस्तों हमारे पहले डिस्टिनेशन रांधिया बैरेच देखिए कितना अच्छा लग र ये सीट्य है कांधिया बेरीज बहुत ही तीज ही ठंदा पानी नहाने को मन कर दाए इधर दूर देखिये भूब खिलावा है हमारे सरती ऊपर भादल गरज रहा है गरजने की बात बोलते बरस भी रहा है देखें बूलडबूडधी हो रहा है अभी अब दोस्तों आज का मॉंसुन राइट बढ़िया है दोस्तों बोलतों बोलते अभी बारिश तेज होना शुरू हो गया बारिश के साथ पानी का बहाप भी और भी भुरा सा ज्यादा हो गया इन मॉसुन में राइट करना भारी तो परता है लेकिन अच्छे भी लगता है और उधर मचली पकड़ा है कॉल सा मचली पकड़ा अभी देखा नहीं है लेकिन दोस्तों जो भी है ऐसा ही है मज़ा तो आ रहा है इस राइट का और भीकते हुए धन भी लग जाएगा शायद दोस्तों अभी हम लोगों का जाने का समय हो गया इधर से हम लोग अभी जाएंगे दूरगापूर बैरेज जो इधर से लगबक 27 किलोमीटर गूगल बाबा दिखा ला है तो दोस्तों आपको धुंदला लग रहा होगा शायद क्यूंकि मैं वाटरपूफ कवर चराया तो इस वज़े से तो अभी हम लोगों के जाने का समय देखिये मौसम बहुत ही सुवाना हो गया तो क्या करूं नसीप में यही है मौसम अभी हम लोग जा रहे हैं दूरगापूर बैरेज 27 किलोमीटर दूर अंदर से रोड दिखा रहा है फिर हाइवे में उठाएगा उसक से 27 किलोमीटर दूर जाएंगे शायद कहां से लेके जाएगा पता नहीं गूगल बावाई जानता है तो दूरगापूर बैरेज से कितना दूर है हमारे बांगलार कितना तेमपल वो भी बताऊंगा तो वीडियो में बने रही और दोस्तों अभी तक लाइक नहीं किये तो गूगल बावा हम लोगों को जब दिखा रहा आता मैप तो दूसरे ऑप्शन भी दिखा रहा आता तो हमने नहीं लिए तो इस रोट से आके हम लोग बहुत ही ज्यादा भूगते दस मिनिट से रुका हुआ है और इधर पूछे आजूबा जोसे इधर रेल क्रॉसिंग भी ज्यादा बंद होता है तो इस वज़े से इस रोट को एवाइट करना सही होगा आपके लिए एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन शायद आप लोगों को ये काम आ जाए दोस्तों हमारे सफर का ये तीसरा टोल गेट है और बारिस देखें अभी तेज पकरने की कोशिश कर रहा है और दोस्तों हम जो हाईवे से आ रहा है ट्रक और बस के पीछे से जो पाने छी रखे हमारे हेलमेट के वाइजर के उपर जो आके लगता है ना पूरा वीजिबिल होने का पहुत ज्याला गता है तो इस कारण से भी में पारिश का राइड एहोइट करता हूँ फिर भी दोस्तों क्या करूं शौक पाला है रिक्स तो उठाना परेगा आप सब के लिए रिक्स ले रहा हूँ तो सब्सक्राइब आल लाइक तो बनता इए तो प्यारे दोस्त तो फटाक से लाइक और सब्सकाइब कर दीजिए दोस्तों फाइनली हम लोग चले आए हमारे सेगेंड डेस्टिनेशन पर जो है दूरगापूर पैरेज लगभग 27 किलोमेटर दूर है रांधिया पैरेज से इधर का मौसम बहुती सुहना लग रहा है बारिश हो रहा है तो इस वज़े से आते हुए थोरा सा टाइम ले लिए क्योंकि हम लोग हरवरी नहीं कर रहें बहुती धिमे धिमे आ रहें पहले हम हमारे बाइकों का पार्क ठीक तरह से कर देते हैं उसके बाद आप लोगों को दिखाऊंगा दूरगापूर वो मौसुन के समय का नजार है प बारिश हो रहा है बंद हो रहा है बंद हो रहा है बारिश के मौसम में बहुत ही दिकत होता है कि पीछे पानी इच्छी रखता है पूरे हेलमेट में गंदा हो जाता है तो बार बार ऐसे ऐसे करके साप करना पर रहा है और इधर क्या बोली मौसम तो देखी सकते हैं बहुत दुर्गपूर्ट बैरेज बहुत ही अच्छा लग रहा है और उधर है पूरूलिया उस्तों मेरा पूरूलिया का सफर अभी तेक नहीं हुआ बाद में हो जाएगा जरूश ये देखिए दोस्तों बहुत जोड की बारिश शुरू हो गया अभी नजारे देखिए बहुत ही अच्छा लग रहा है जो नदी के उपर बारिश गीर आ उसी समय हावा के जो जोड़ों के है ना नजारे को और भी बहुत घहरा बना देता है फिल करने लाइक तो देख के भी बहुत ही अच्छा लगा शायद उतना अच्छा आप लोगों को लग रहा है या वो पता नहीं अभी हम लोग दूरगापूर बैरेज होके जा रहे हैं बांगलार के दारोनात मंदिस बाबा भोलेनात की डलेख्ष लगवग चार या पाच क्लो मेटर दूर दिखा रहा है गोगल वाजी को अधर से हम लोग जा रहे हैं जो रिवर है दामोदर रिवर यह रिवर के बाजो से हम लोग जा रहे है इधर से 4 किलो मेटर दूर है अभी कितना टाइम हुआ है पता नहीं क्योंकि मेरा घर भी नहीं है और डिस्प्ले में टाइमली शोगरता नहीं है बारिस के मौसम में और फोन तो मैंने गूगल मैप सेट किया ही नहीं बारिस की वज़े से काम चला हूँ वाटर पूफ केस लाया नहीं तो इस वज़े से नजारा देखिए कितना अच्छा लग रहा है पानी का स्तर अभी ज्यादा है दोस्तों मैप में लगाया नहीं हूँ तो इस वज़े से देवदा के भरोसे में चल रहा हूँ क्योंकि काम चला वाटर पूफ केस में लाया नहीं तो शायद इधर ही हो सकता है हमारे पांगलार की दाना टिंपल जै सिव शम्भूर जै महादेव जै महाकाल हर हर महादेव वो देखिए दूर से लग रहा है चले आए हम लोग पांगलार की दानात मंदीर पर आपको पूरा डिटर्स बताऊंगा वीडियो में बने रही है दोस्तो अभी इधर से हम लोग पैदली जा रहे हैं मंदीर के तरफ सामने एक लगडी का टूकड़ा रखावा है हम लोग तो अच्छे है लिखावा होगा फिर भी हम लोग पाइक लेके मंदीर के सामने चले जाएंगे तो इस वज़े से लगडी का टूकड़ा रखावा है और इधर का मीट टीवी गिला है तो इस वज़े से भी शायद लगडी का टूकड़ा रखावा है तो दोस्तों फञाली हम लोग चले आए दराके मन को अच्छा लगेगा पांगलार केदनात इसले बोला जाता है क्योगी ये लग किदानैस टेमपल जैसे इस्पेक्चर का बनावट है अभी भी ये मंदीर बन के तैयार नहीं हुआ और ये जो हवन कुंड देख रहे हैं इसमें नागसातु जी हवन करके इधर मूर्ती सिव जी का मूर्ती स्थाफ बन करके गया है और इस मंदीर में बाद में आऊँगा तो पहले हम लोग चलते हैं के बाजू में ही और दो भगवान की मूर्ती है मंदीर है यह है यह बाबा बज्यम्पली की मंदीर ठीक इसके बाजू में ही मंसा देवी का मंदीर यह है मामन सादेवी जय मा और दोस्तों अभी आपको हम ले चाहेंगे मंदीर के भीतर दोस्तों में मंदीर के सामने जाते हुए सामने बिल्कुल सामने नंदी महाराज विराज माने भगवान सीब जी के सामने मुग करते हुए और उसके ठीकी सामने कुर्मा महाराज भी पिराज माने दोनों महाराज भी भगवान सीब जी के सामने मुग करते हुए पिराज माने और अभी मंदीर का गेट बंधे इस छोटे से जगा से सीब जी का दर्शन कर लेते हैं आपके साथ मैं भी यह है जै शीवोशंबू भोलेनाद महाकाल हरहर महादेब यह है मंदिर का अंदर के नजारे मंदिर के अंदर कुछ इस परकार कर दिखाई देता है दोस्तों यह देखिए कि दन्न स्ट्रक्चर का मंदिर अंदर से तो बन गया है लेकिन बाहर से जो बाहरी सुन्दर ता है वो अभी भी बन के तयान नहीं हुआ है अगर आप लोग इदर खुमने आते हैं अगर इस मंदिर में खुमने आते हैं तो डोनेशन बॉक्स में कुछ ना कुछ दे के जरूर जाईए क्योंकि हम लोगों के सहाइता से यह मंदिर बहुती जल्दी कंप्लीट हो जाएगा तो और भी ज्यादा सुन्दर ताहिल जाएगा तो इस बज़े से टोनेशन जरूर कीजिएगा है कि अब अबी हम लोग है Кई पर देर हो गया अबी दो पैरद का लगफ़ सारे तीन बसी कि कहाए इतहर मेरे ब인데 का मामा थां तो न के साथ कणी करे हम लोग जा रहे हैं मामा के साथ जब हूं लोग मिले फिर मामा पौर चोर गया तो पैका लांगों का हम लोगों तो इस वज़े से हम लोग का देव हो गया तो अभी जा रहे हैं घर की तरफ शायद सक्तिकर रुपेंगे तो दोस्तों अभी शाम को लगबद पाच बच के बच पड़ी निन हो रहे हैं अभी पारीश बहुत जोर भी हो रहे हैं फिर भी क्या को रुप में का नशा चो अलग सा है वो नशानी से बहुत ज्यादा है तो इस वज़े से हम लोग सब आज बहुत ज्यादा मजे किये भीक इदर से घर लगबद 40-50 मिनित लगेगा ये आशा है तो आपको ये वीडियो का सालागा कॉमें मेरे सब ज़र शेयर केजिए अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगए लाइक कीजिए दोस्तों ब्याश्या शेयर केजिए अगर अच्छा नहीं लगा तो डिसलैक भी कर स पिर भी मैं बोलूँगा लाइक जल्दी कीजिए गिर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकान को प्रेस कर कीजिए को कि हर वीडियो की नोडिविक्टिशन आपको जल्दी मिंचा और दोस्तों इस महामारी के समय आप शूरक्षित रहिए और आपकी जैमिली भी शूर जाप सुष्टों अप्टाइब के ऐच आग।